हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Royal Challengers Bangalore versus Kolkata Knight Rider के बीच IPL का जो दसवां मुकाबला खेला जाएगा इसके बारे में। और दोस्तों दोनों टीम्स के स्टैट्स के ऊपर पूरी डिटेल एनालिसिस के साथ साथ स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन भी जानेंगे दोस्तों। तो गौर कीजिएगा, ये जो मुकाबला है एम चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु में खेला जाएगा, जो कि बेंगलोर का होम ग्राउंड रहेगा। और इस ग्राउंड पर बेंगलोर दोस्तों अपने पिछला मुकाबला जीत कर आ रही है। और वहीं कोलकाता की बात करें तो ये भी बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, पिछला मुकाबला ये भी जीत कर आ रहे हैं। तो कांटे की टक्कर आप सभी को देखने को मिलेगी। तो डायरेक्ट बात कर लेते हैं दोस्तों इस ग्राउंड की पिच रिपोर्ट के ऊपर। तो पिछले सीजन और इस सीजन मिलाकर अभी तक इस ग्राउंड पर आठ मुकाबले हुए हैं, जिसमें से जो टीम पहले बैटिंग की है चार मुकाबले जीती है और चेस करने वाली टीम चार मुकाबले जीती है। तो यहाँ पर पहले बैटिंग करने वाली भी टीम अच्छा खासा जीत सकती है, तो आप लोग ध्यान में रखिएगा। पिछला मुकाबला तो दोस्तों यहाँ पर पहले चेस करते हुए आरसीबी जीत कर आ रही है। एवरेज स्कोर की बात करें तो 175 रन का यहाँ पर आपको एवरेज स्कोर देखने को मिलेगा। हाईएस्ट स्कोर 226 रन पिछले सीजन चेन्नई ने बनाया था और लोएस्ट स्कोर यहाँ पर एक सौ इक्यानवे रन का है, जो कि दिल्ली कैपिटल्स बनाई थी। और स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो दोस्तों पिछले साल और इस साल मिलाकर देखा जाए तो स्कोरिंग दोस्तों केवल यहाँ पर हाई स्कोरिंग मैचेस ही हुए हैं। 170 और 190 के बीच में चार बार स्कोर बना है, 190 के ऊपर चार बार स्कोर बना है। मतलब कि पिछले साल से लेकर अभी तक देखा जाए तो इस ग्राउंड पर लो स्कोरिंग मैच हुए ही नहीं है। और पिछला मुकाबला भी दोस्तों जिसमें आरसीबी चार विकेट से जीत कर आ रही, वो भी दोस्तों हाई स्कोरिंग मैच था। और जो रिसेंट के तीन मुकाबले हुए हैं दोस्तों उसमें से दो मुकाबले यहाँ पर चेस करते हुए टीम जीती है और यहाँ पर पहले बैटिंग करते हुए कोलकाता पिछले सीजन जीत कर आ रही है। तो इस ग्राउंड पर जो भी दोस्तों यहाँ पर टॉस जीतेगी ज़्यादातर चांसेस है कि बॉलिंग ही करेगी। और जो रिसेंट के तीन मुकाबले हुए हैं दोस्तों इस ग्राउंड पर, उसमें से फास्ट बॉलर को मिला है अट्ठारह विकेट और स्पिनर्स को मिला चौदह विकेट। मतलब कि दोस्तों इस ग्राउंड पर फास्ट बॉलर के साथ साथ स्पिनर्स को भी काफ़ी मदद मिलेगी और दोनों टीम्स में आपको बेहतरीन स्पिनर्स देखने को मिलेंगे। फर्स्ट इनिंग में देख सकते हैं फास्ट बॉलर को मिली आठ विकेट और स्पिनर्स को सात विकेट, और सेकंड इनिंग में फास्ट बॉलर को मिली है दस विकेट और स्पिनर्स को सात विकेट। मतलब फर्स्ट इनिंग हो या सेकंड इनिंग, स्पिनर्स और फास्ट बॉलर दोनों को मदद मिलती है। अब इसके बाद बात कर लेते हैं दोस्तों डायरेक्ट यहाँ पर हेड टू हेड रिकॉर्ड के ऊपर। तो दोस्तों दोनों टीम्स के बीच देखा जाए तो अभी तक हेड टू हेड में तैंतीस मुकाबले हुए हैं, जिसमें से बेंगलोर चौदह मुकाबले में बाजी मारी है और वहीं कोलकाता उन्नीस मुकाबले में। तो हेड टू हेड में तो दोस्तों कोलकाता का पगड़ा यहाँ पर भारी दिख रहा है। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर यह है कि दोस्तों ये बेंगलोर का होम ग्राउंड है और अभी तक दोस्तों इस सीजन के IPL में जितने भी मुकाबले हुए हैं होम ग्राउंड पर जो भी टीम रही है वो जीती ही है। पिछले साल की बात करें तो दोस्तों दोनों का दोनों मुकाबला कोलकाता ही जीती थी पहले बैटिंग करते हुए बेंगलोर के खिलाफ। तो कोलकाता का रिकॉर्ड बहुत ही बेहतरीन रहता है। लेकिन देखने वाली बात यह है कि इस मुकाबले में कौन सी टीम जीतती है, आपको क्या लगता है दोस्तों कमेंट करके जरूर बताइए। बेंगलोर की बात करें तो अभी तक दोस्तों पांच मुकाबले खेले हैं दोस्तों रिसेंट में, जिसमें से तीन मुकाबला जीते हैं। और वहीं कोलकाता की बात करें तो रिसेंट के पांच मुकाबले में से ये भी तीन मुकाबला जीते हैं। लेकिन बेंगलोर दोस्तों पहला मुकाबला चेन्नई से हार करा रही है, तो आप सभी को पता ही होगा। अब दोस्तों इसके बाद वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को बोल दूं कि जो लोग भी टेलीग्राम पर नहीं जुड़े हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, जल्द से जल्द जाकर जुड़ जाइए। यहाँ पर आपको टॉस के बाद बिल्कुल फ्री में टीम्स मिलेगी, स्मॉल लीग की भी और ग्रैंड लीग की भी। और नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन कर लीजिएगा दोस्तों, ताकि आगे के अपडेट्स आपको सबसे पहले मिले।
अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं यहाँ पर रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की क्या रहेगी इस मुकाबले में प्लेइंग इलेवन। तो इधर से आपको फैफ डुप्लेसिस के साथ विराट कोहली ओपनिंग करते हुए दिखेंगे। फिर तीसरे नंबर पर Rajat Patidar, Glenn Maxwell, Cameron Green, Anuj Rawat, Dinesh Karthik, Alzarri Joseph, Yash Dayal, Mayank Dagar, Mohammed Siraj और पिछले मुकाबले में महिपाल लोमरोर को इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर खेला गया था, जो कि बहुत ही अच्छा निर्णय था। स्टार्टिंग में आपको मोहम्मद सिराज और यश दयाल बॉलिंग कराते दिखेंगे और आखिरी ओवर में अल्जारी जोसेफ और मोहम्मद सिराज। अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं दोस्तों रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के सारे प्लेयर्स के रिकॉर्ड्स के ऊपर। तो सबसे पहले बैट्समैन की बात करें तो ओपनिंग बैट्समैन फैफ डुप्लेसिस पिछले मुकाबले में इसी ग्राउंड पर फ्लॉप हो गए थे, मात्र तीन रन ही बनाने पाए थे, लेकिन फिर भी बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे क्योंकि पहले मुकाबले में पैंतीस रन की पारी खेले थे। और वहीं विराट कोहली की बात करें तो पिछले मुकाबले में बहुत ही अच्छे फॉर्म में दिखे थे और हमारी पिछले मुकाबले की टीम भी दोस्तों ग्रैंड लीग में अच्छी रैंक लाई थी, आप लोग टेलीग्राम पर जाकर देख सकते हैं। विराट कोहली सतहत्तर रन बनाए थे इसी ग्राउंड पर, जिनको हम लोग ने कैप्टन लेकर चला था। तो दोस्तों फैफ डुप्लेसिस, विराट कोहली ये दोनों आप लोग के लिए स्मॉल लीग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, तो इन दोनों को आपको लेकर चलना है। बाकी रजत पाटीदार की बात करें तो पहले मुकाबले में जीरो पर आउट हो गए थे, पिछले मुकाबले में इस ग्राउंड पर अट्ठारह रन की पारी खेले हैं, फिर भी उतने अच्छे फॉर्म में नहीं लग रहे थे, लेकिन आप लोग इनको चाहें तो ग्रैंड लीग में ले सकते हैं, स्मॉल लीग में तो मैं आपको प्रेफर नहीं करूंगा। अब लो ऑर्डर से बात करें तो ग्लेन मैक्सवेल लगातार दो मुकाबले में फ्लॉप हो चुके हैं, लेकिन बड़े प्लेयर हैं, बॉलिंग से विकेट चटका रहे हैं और इस ग्राउंड पर स्पिनर्स को मदद मिलती है और पिछले मुकाबले में इनको दो विकेट मिली है, तो एज अ बॉलर आप लोग इनको ले सकते हैं। कैमरन ग्रीन भी दोस्तों ऑलराउंडर से बेहतरीन रहेंगे क्योंकि चार ओवर बॉलिंग भी कराएंगे और बैटिंग भी दोस्तों पिछले मुकाबले में फर्स्ट डाउन आ गए थे, मात्र तीन रन ही बनाने पाए थे। तो दोस्तों टॉप ऑर्डर से फैफ डुप्लेसिस, विराट कोहली को आपको लेकर चलना है, फिर नीचे से ग्लेन मैक्सवेल और कैमरन ग्रीन को। और अनुज रावत की बात करें और दिनेश कार्तिक की, तो इन दोनों को दोस्तों लगातार दोनों मुकाबले में अच्छा परफॉर्मेंस करने का मौका मिला है, क्योंकि आरसीबी की मिडल ऑर्डर दोस्तों लगातार दो मुकाबले में फ्लॉप रही है, इसीलिए अनुज रावत और दिनेश कार्तिक को मौका मिला है। लेकिन हर बार ऐसा नहीं होगा कि आरसीबी की मिडल ऑर्डर फ्लॉप हो जाएगी, कभी ना कभी तो इनके मिडल ऑर्डर्स के प्लेयर्स अच्छे फॉर्म में आएंगे। तो जहां तक मुझे लग रहा है कि अनुज रावत और दिनेश कार्तिक भले ही बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, लेकिन इस मुकाबले में ग्रैंड लीग में ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। वहीं महिपाल लोमरोर की बात करें तो पिछले मुकाबले में सत्रह रन की पारी खेले थे, not out रहे थे और दिनेश कार्तिक दोस्तों अट्ठाईस रन की पारी खेले थे, बहुत ही शानदार मैच को जिताए थे। अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर आरसीबी के बॉलर्स के रिसेंट परफॉर्मेंस के ऊपर। तो इधर से देखिएगा तो दोस्तों मोहम्मद सिराज का बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस है, पिछले मुकाबले में दो विकेट लिए हैं, ग्लेन मैक्सवेल को दो विकेट मिला और कैमरन ग्रीन को विकेट नहीं मिला और यश दयाल और अल्जारी जोसेफ को एक एक विकेट मिला। तो अगर आप लोग स्मॉल लीग की टीम बना रहे हैं तो आप लोग को सबसे पहले मोहम्मद सिराज, ग्लेन मैक्सवेल और कैमरन ग्रीन को अपनी टीम में रखना ही रखना है। और अगर आप लोग ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हैं तो ग्रैंड लीग में कुछ ना कुछ तो यूनिक तो करना ही पड़ेगा, तो उसके आधार पर आप लोग मयंक दागर को ले सकते हैं, जो कि लगातार दो मुकाबले में विकेट नहीं मिला, लेकिन रिसेंट में दो दो विकेट ले चुके हैं एक एक मुकाबले में। यश दयाल भी ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे और अल्जारी जोसेफ भी ग्रैंड लीग के लिए। बाकी सारे बॉलर्स टॉप ऑर्डर के आप लोग स्मॉल लीग में लेकर चलिएगा। और जो प्लेयर बेंच पर बैठे हैं जैसे टॉम करन हो गए और यहाँ पर करण शर्मा का पिछले मुकाबले में नहीं खिलाया गया था, लॉकी फर्गूसन भी दोस्तों अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं, अगर ये खेलेंगे तो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं।
बाकी दोस्तों आपको यहाँ पर मोहम्मद सिराज, ग्लेन मैक्सवेल और कैमरन ग्रीन पर ही ज़्यादा फोकस करनी है। और अब इसके बाद बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर डायरेक्ट कोलकाता की क्या रहेगी इस मुकाबले में प्लेइंग इलेवन। तो इधर से आपको फिलिप सॉल्ट के साथ वेंकटेश अय्यर ओपनिंग करते दिखेंगे। सॉरी दोस्तों, वेंकटेश अय्यर ओपनिंग नहीं करेंगे, आपको यहाँ पर ओपनिंग करते हुए सुनील नारायण दिखेंगे, फिर वेंकटेश अय्यर आएंगे, फिर श्रेयस अय्यर, नीतीश राणा, रिंकू सिंह, फिर रसल, फिर मिचेल स्टार्क, यहाँ पर सुयश शर्मा, हर्षित राणा और वरुण चक्रवर्ती। और इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर यहाँ पर रमनदीप सिंह आपको खेलते हुए दिखेंगे। और स्टार्टिंग में आपको हर्षित राणा, मिचेल मार्श बॉलिंग कराते हुए दिखेंगे और आखिरी ओवर में भी हर्षित राणा और मिचेल मार्श ही। अब इसके बाद डायरेक्ट बात कर लेते हैं इन सारे प्लेयर्स के रिसेंट परफॉर्मेंस के ऊपर। तो सबसे पहले बैट्समैन पर नजर डालें तो दोस्तों यहाँ पर जो टॉप ऑर्डर के बैट्समैन है फिलिप सॉल्ट बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, पिछले मुकाबले में चौवन रन की पारी खेले हैं। और बाकी दोस्तों इनकी भी पूरी मिडल ऑर्डर और टॉप ऑर्डर पूरी तरीके से फ्लॉप रही थी पिछले मुकाबले में, फिर भी ये लोग 200 के ऊपर स्कोर कर दिए थे। तो दोस्तों यहाँ पर देखने वाली बात यह रहेगी कि इस मुकाबले में इनकी मिडल ऑर्डर कैसा परफॉर्मेंस करती है। तो आरसीबी के भी मिडल ऑर्डर अनफॉर्म में है और कोलकाता के भी मिडल ऑर्डर दोस्तों उतने अच्छे फॉर्म में नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर इन दोनों टीम्स के मिडल ऑर्डर पर आपको ज़्यादा फोकस करना है ग्रैंड लीग में, क्योंकि हर बार मिडल ऑर्डर दोस्तों मतलब फॉर्म में तो आएगी ही आएगी। तो इस मुकाबले में आप लोग को फिलिप सॉल्ट को तो स्मॉल लीग में लेकर चलना ही है। बाकी सुनील नारायण को एज अ बॉलर ले सकते हैं क्योंकि इस ग्राउंड पर अच्छा मदद मिलती है और बैटिंग भी टॉप ऑर्डर में आएंगे। वेंकटेश अय्यर केवल ग्रैंड लीग के लिए, श्रेयस अय्यर को इस मुकाबले में आप लोग स्मॉल लीग में जरूर लेकर चलेगा क्योंकि रिसेंट में रणजी ट्रॉफी में बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस करके आ रहे हैं। नीतीश राणा केवल ग्रैंड लीग के लिए मेरे हिसाब से, और अगर कोलकाता की टीम टॉस जीतती है तो आप लोग इनको स्मॉल लीग में भी ले सकते हैं। पिछले मुकाबले में तो मात्र नौ रन ही बनाने पाए थे। रिंकू सिंह और दोस्तों यहाँ पर आर सिंह की बात करें तो रमनदीप सिंह की बात करें तो ये दोस्तों इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर खेलेंगे, तो हो सकता है कि दोस्तों इस मुकाबले में इनको बैटिंग करने का मौका भी ना मिले क्योंकि पिछले मुकाबले में इनका पूरा मिडिल ऑर्डर फ्लॉप हो गया था। इसीलिए दोस्तों रिंकू सिंह और रसल बैटिंग करने बहुत ही नीचे आए थे, नहीं तो अगर मिडिल ऑर्डर अच्छा फॉर्म में रहता तो ये दोनों बैटिंग करने पहले आते। तो रिंकू सिंह और रसल को तो आपको लेकर चलना है क्योंकि ये लोग को अगर दस बॉल भी मिल जाता है तो अच्छा खासा स्कोर कर देते हैं। तो दोस्तों पिछले मुकाबले में तो रसल चौंसठ रन not out बनाए और रिंकू सिंह तेईस रन और रमनदीप सिंह पैंतीस रन। तो इन तीन के लो ऑर्डर के बैट्समैन में आपको रिंकू सिंह और एंड्रे रसल पर ज़्यादा फोकस करना है। अब इसके बाद बात कर लेते हैं कोलकाता के बॉलर्स के रिकॉर्ड के ऊपर। तो दोस्तों इधर पर पिछले मुकाबले में यहाँ पर हर्षित राणा को तीन विकेट मिली, रसल को दो विकेट, वरुण चक्रवर्ती और सुनील नारायण को एक एक विकेट मिली। फिर भी दोस्तों सभी लोग यहाँ पर मिचेल स्टार्क पर फोकस कर रहे हैं और करना भी चाहिए क्योंकि दोस्तों इनको लगभग पच्चीस करोड़ में कोलकाता खरीदी है, लेकिन उतने अच्छे फॉर्म में इनका परफॉर्मेंस नहीं रहा था। नाम इनके बहुत ही बड़े हैं लेकिन दर्शक बहुत ही छोटे दिखे पिछले मैच में। तो दोस्तों इस मुकाबले में आपको ज़्यादा फोकस करना है मिचेल स्टार्क पर क्योंकि हर बार बड़े प्लेयर अच्छे फॉर्म में मतलब अनफॉर्म नहीं रहते हैं, कभी ना कभी तो अच्छे फॉर्म में आएंगे। और जहां तक मुझे लग रहा है कि इस मुकाबले में अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे तो मिचेल स्टार्क आप लोग के लिए इस मुकाबले के लिए स्मॉल लीग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे और आप लोग इनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं।
हर्षित राणा को मुझे लग रहा है कि इस मुकाबले में उतनी मदद नहीं मिलेगी, तो आप लोग हर्षित राणा की जगह पर यहाँ पर रसल और वरुण चक्रवर्ती नहीं तो सुनील नारायण दोनों एक स्पिनर्स को ले सकते हैं। तो अगर आप लोग स्मॉल लीग की टीम बना रहे हैं तो आप लोग मिचेल स्टार्क, रसल और सुनील नारायण के साथ जाइएगा। और और अगर आप लोग ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हैं तो हर्षित राणा, वरुण चक्रवर्ती और सुयश शर्मा आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। और जो बॉलर बेंच पर बैठे हैं सारा का रिकॉर्ड मैंने लिख रखा है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। अब दोस्तों ये तो होगी हमारी यहाँ पर एनालिसिस। अब की प्लेयर्स की बात करें तो दोस्तों आप लोग के लिए कोलकाता की तरफ से इस मुकाबले में की प्लेयर रहेंगे Philip Salt, Shreyas Iyer, Rinku Singh, Russell और मिचेल स्टार्क। और बेंगलोर की तरफ से रहेंगे Faf du Plessis, Virat Kohli, Glenn Maxwell, Cameron Green और मोहम्मद सिराज। तो ये रहेगी दोस्तों यहाँ पर हमारी की प्लेयर्स दोनों टीम्स की। अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं यहाँ पर टीम कॉम्बिनेशन की। तो दोस्तों यहाँ पर अब हम लोग बात कर लेते हैं टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो उससे पहले मैं आप सभी को ये बोल दूं कि अगर आप लोग चैनल पर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा ताकि आगे के सारे अपडेट्स आपको सबसे पहले मिले। और मैं आप लोग ज़रा कुछ नहीं मांगता, बस दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, मेरे लिए इतना ही काफ़ी है। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से बात करें तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, फिलिप सॉल्ट, दिनेश कार्तिक और अनुज रावत। तो दोस्तों अनुज रावत और दिनेश कार्तिक का बैटिंग ऑर्डर बहुत ही ज़्यादा नीचे है और इनको लगातार दो मुकाबले से बैटिंग करने का बहुत ही अच्छा मौका इसलिए मिला क्योंकि दोस्तों आरसीबी की मिडिल ऑर्डर के टीम लगातार दोनों मुकाबले में फ्लॉप रही है, लेकिन हर बार ऐसा नहीं होगा। मिडिल ऑर्डर में मैक्सवेल, रजत पाटीदार और कैमरन ग्रीन इस मुकाबले में अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे तो दिनेश कार्तिक और अनुज रावत को उतना मौका नहीं मिलेगा। इसलिए दोस्तों यहाँ पर मैं फिलिप सॉल्ट पर ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ क्योंकि ये ओपनिंग करेंगे और इन दोनों को केवल मैं ग्रैंड लीग की टीम में ही लेकर चलूंगा। बैटिंग सेक्शन से बात करें तो दोस्तों सबसे पहले मैंने विराट कोहली को और फैफ डुप्लेसिस को लिया जो कि ओपनिंग करेंगे। फैफ डुप्लेसिस पिछले मुकाबले में इस ग्राउंड पर फ्लॉप हो गए थे, लेकिन इनका इस ग्राउंड पर अच्छा रिकॉर्ड है, इसलिए दोस्तों इस मुकाबले के लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। नीचे से बात करें तो यहाँ पर मैं रिंकू सिंह को लेकर चलूंगा और श्रेयस अय्यर को। तो अगर आप लोग चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पर श्रेयस अय्यर की जगह पर दिनेश कार्तिक नहीं तो अनुज रावत को ले सकते हैं, आपके पास ऑप्शन है। अब दोस्तों यहाँ पर नीचे से बात कर ले तो नीतीश राणा इस मुकाबले के लिए ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे अगर कोलकाता की टीम टॉस जीतती है तो। वेंकटेश अय्यर भी इंपॉर्टेंट रहेंगे अगर कोलकाता की टीम टॉस जीतती है क्योंकि टॉप ऑर्डर के बैट्समैन हैं। और नीचे से बात करें तो रजत पाटीदार और एम लेमरोड केवल ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि रजत पाटीदार भी दोस्तों उतने अच्छे परफॉर्मेंस नहीं किए थे पिछले मुकाबले में। अब इसके बाद बात कर लेते हैं दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन से। तो यहाँ पर आपके बहुत ही बेस्ट ऑलराउंडर्स देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों बैंगलोर की तरफ से ग्लेन मैक्सवेल और कैमरन ग्रीन को लेकर चलेंगे जो कि बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे, इसीलिए दोस्तों इनको मैं लेकर चल रहा हूँ। और अगर दोस्तों बात करें कोलकाता की तरफ से तो यहाँ पर रसल को तो लेना ही है और उसके बाद सुनील नारायण को यहाँ पर मैं लेकर चलूँगा क्योंकि इस ग्राउंड पर स्पिनर्स को तो मदद मिलती है। साथ ही में दोस्तों आप सभी को पता है कि गौतम गंभीर मेंटर जब मतलब गौतम गंभीर जब भी रहते हैं कोलकाता की तरफ से सपोर्ट करते हैं, मेंटोर रहते हैं, तो दोस्तों सुनील नारायण को हमेशा ओपनिंग भेजते हैं। और एक बार फिर से यही देखने को मिला कि इस साल गौतम गंभीर कोलकाता की तरफ से हैं और सुनील नारायण आपको ओपनिंग करते हुए दिखे। तो इस मुकाबले में भी जहाँ तक मुझे लग रहा है कि ओपनिंग करेंगे क्योंकि पिछले मुकाबले में रन आउट हो गए थे। तो यहाँ पर बॉलिंग भी करेंगे चार ओवर और बैटिंग भी दोस्तों बहुत ही शानदार करेंगे, इसलिए दोस्तों मैं इनको लेकर चल रहा हूँ। और अगर आप सभी को याद होगा कि जब पहले दोस्तों तीन चार साल पाँच साल पहले जब आते थे दोस्तों ये ओपनिंग करते थे तो दोस्तों पावर प्ले में बहुत ही शानदार पचास साठ रन बनाकर चले जाते थे, ऐसा भी बहुत मुकाबले में हुआ है। इसीलिए सुनील नारायण को आप लोग कैप्टन भी कर सकते हैं ग्रैंड लीग की टीम में।
अब बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो दोस्तों आपके पास यहाँ पर ऑप्शन है मिचेल स्टार्क को लीजिए, नहीं तो मिचेल स्टार्क की जगह पर नीचे से आप लोग यहाँ पर ले सकते हैं हर्षित राणा को, क्योंकि पिछले मुकाबले में तीन विकेट मिला है तो अच्छे फॉर्म में तो होंगे ही, लेकिन मेरे हिसाब से मिचेल स्टार्क इस मुकाबले में अच्छा खासा विकेट लेंगे और यहाँ पर मोहम्मद सिराज को मैं लेकर चलूँगा। तो ये हो रहेगी दोस्तों यहाँ पर हमारी टीम कॉम्बिनेशन, चार ऑलराउंडर, चार बैट्समैन, एक विकेट कीपर और दो बॉलर। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो दोस्तों इस मुकाबले में आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप लोग विराट कोहली को कैप्टन बनाइए और या तो फिर आप लोग यहाँ पर रसल को। तो रसल को मैं फिलहाल यहाँ पर, विराट कोहली को मैं फिलहाल यहाँ पर कैप्टन लेकर चल रहा हूँ और वाइस कैप्टन रसल को। टॉस के हिसाब से आपको final captain vice captain Telegram पर अपडेट की जाएगी, तो लिंक मैंने टेलीग्राम चैनल का डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप सभी लोग जल्द से जल्द जाकर ज्वाइन कर लीजिए। अब दोस्तों इसके बाद बात कर लेते हैं इस टीम की प्रीव्यू के ऊपर। दोस्तों ये रहने वाले यहाँ पर हमारी टीम की प्रीव्यू, जो कि हमारे कप्तान रहेंगे विराट कोहली, वाइस कप्तान रसल रहेंगे। चार मैं यहाँ पर बैट्समैन को लिया हूँ, फैफ डुप्लेसिस, विराट कोहली जो कि ओपनिंग करेंगे, श्रेयस अय्यर और रिंकू सिंह को मैंने लिया है। आप लोग श्रेयस अय्यर की जगह पर यहाँ पर आकाशदीप मतलब यहाँ पर अनुज रावत को ले सकते हैं, नहीं तो दिनेश कार्तिक को, लेकिन मेरे हिसाब से श्रेयस अय्यर इंपॉर्टेंट रहेंगे। और यहाँ पर मैं ग्लेन मैक्सवेल और कैमरॉन ग्रीन को ले रहा हूँ। और अगर इस मुकाबले में फैफ डुप्लेसिस, ग्लेन मैक्सवेल और कैमरॉन ग्रीन अच्छा परफॉर्मेंस कर जाते हैं तो दिनेश कार्तिक और अनुज रावत को उतना मौका नहीं मिलेगा खेलने के लिए, तो दोस्तों इनका पॉइंट्स उतना ज़्यादा नहीं रहेगा। आरसीबी के बैट्समैन लगातार दो मुकाबले में फ्लॉप रहे हैं, इसीलिए दोस्तों अनुज रावत और दिनेश कार्तिक को ज़्यादा मौका मिला है, लेकिन हर बार ऐसा नहीं होगा। और बॉलिंग से मैंने मिचेल स्टार्क और यहाँ पर मोहम्मद सिराज के साथ जा रहा हूँ। दोनों टीम्स की तरफ से मैंने एक एक स्पिनर्स को लिया है और यहाँ पर मैं दो दो फास्ट बॉलर के साथ जा रहा हूँ। और मेरे हिसाब से ये बेस्ट टीम कॉम्बिनेशन रहेगी, जो कि हमारे कप्तान विराट कोहली और वाइस कप्तान एंड्रू रसल। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने।